डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 27 दिसंबर 2021 से 2 जनवरी 2022 के saptahik ank Jyotish का, यानी कि weekly numerology रिपोर्ट का। सबसे पहले तो क्षमा प्रार्थी हूँ कि पिछले कुछ समय से कि जो saptahik ank Jyotish का राशिफल होता है, weekly numerology रिपोर्ट होती है, वो मैं नहीं डाल पाया था। अब से पूरी कोशिश रहेगी कि हर हफ्ते saptahik ank Jyotish का राशिफल भी साथ ही साथ में डाल दूं। अंक ज्योतिष या न्यूमरोलॉजी भी ज्योतिष का एक पार्ट ही है। जिस तिथि पर आपका जन्म हुआ होता है उससे आपका मूलांक बनता है और उस मूलांक के एक स्वामी होते हैं जिनका आधिपत्य किसी एक ग्रह के पास ही होता है। जैसे मूलांक एक के स्वामी हैं सूर्य, उसी मूलांक के बेसिस पर ये weekly numerology एस्ट्रोलॉजी रिपोर्ट आपको दी जाएगी। तो शुरुआत करते हैं 27 दिसंबर से 2 जनवरी 2022 के saptahik ank Jyotish राशिफल का मूलांक एक के साथ। जिनका जन्म 1, 10, 19 और 28 तारीख को हुआ होता है उनका मूलांक होता है एक यानी कि 1, और उनके मूलांक के स्वामी होते हैं सूर्य यानी कि सन। जनरल प्रेडिक्शंस ऐसे स्टार्ट करते हैं। इस हफ्ते आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि यदि आप चाहते हैं लोग आपसे अच्छा व्यवहार करें तो आपको भी उनसे थोड़ा अच्छा व्यवहार ही करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपसे इज्जत से पेश आएं, आपसे रिस्पेक्ट से बात करें, लेकिन उसके विपरीत आप उनसे थोड़ा डिसरिस्पेक्टिंग वे में बात करते हैं तो ये नहीं चल सकता। हो सकता है कोई आउट ऑफ कर्टसी आपसे कुछ समय तक रिस्पेक्ट से बात करे, लेकिन आप लॉन्ग टर्म के लिए उनसे ऐसे ही बात करेंगे तो वो भी आपको पलटकर वैसे ही जवाब देंगे। मूलांक एक के स्वामी सूर्य होते हैं तो ये लोग थोड़े से अथॉरिटेटिव होते हैं। ये चाहते हैं कि जैसा ये चाहे उसी तरह से लोग इनसे पेश आएं, लेकिन ये यूजुअली चलता नहीं है। साथ ही मैं एक चीज़ कहूँगा कि अपने नॉलेज को, अपने नॉलेज के होराइजन्स को बढ़ाने की कोशिश करेंगे इस हफ्ते तो अच्छा रहेगा। थोड़ी चैरिटी करेंगे अगर इस हफ्ते तो आपको अच्छा फील होगा और उसके शुभ रिजल्ट आपको आने वाले समय में मिल सकते हैं। करियर पे चलते हैं। एक नई शुरुआत जिसका बहुत समय से आप वेट कर रहे थे वो आपको इस हफ्ते में मिल सकती है। कुछ नई शुरुआत करने के लिए यह हफ्ता बहुत शुभ है करियर में। जो लोग अपने करियर में बहुत समय से प्रयास कर रहे हैं कुछ अचीव करने के लिए, अभी आपको हार नहीं माननी, बहुत जल्दी आपको कुछ बहुत अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। हफ्ते के अंत में थोड़ा अनिश्चितता का माहौल रह सकता है आपके कार्य क्षेत्र में। ज़्यादा इमोशनल होकर आपको कोई डिसीजन नहीं लेना। ह्यूमन रिसोर्स से जुड़ा, पब्लिक डीलिंग से जुड़ा कुछ भी जॉब आप करते हैं तो ये हफ्ता अच्छा रहेगा। एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ा कुछ जॉब करते हैं तो भी ये हफ्ता अच्छा रहेगा। बिजनेस पे चलते हैं। ये हफ्ता बिजनेस के लिए ओवरऑल पॉजिटिव है। हफ्ते की शुरुआत में काफ़ी अथॉरिटी रहेगी आपके अंदर अपने बिजनेस को लेकर, लेकिन थोड़ा एग्रेशन भी आ सकता है। उस एग्रेशन को कंट्रोल अगर कर लिया तो बिजनेस के लिए हफ्ता बहुत अच्छा है। हफ्ते के बीच में आपको थोड़ा कंपटीशन फेस करने को मिल सकता है। आपके जो दुश्मन हैं, कंपटीटर्स हैं, वो आपको तंग करने की कोशिश कर सकते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखना है कि भावुक होकर अपने बिजनेस में कोई निर्णय नहीं लेना आपको हफ्ते के अंत में, वरना महंगा पड़ सकता है। रिलेशनशिप की तरफ चलते हैं। ये हफ्ता रिलेशनशिप के लिए मिला-जुला दिख रहा है। एक चीज़ कहूँगा कि पहले अपने आप को पहचानिए, अपने आप को जानिए, फिर अपने पार्टनर को जज करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। वैसे हमें किसी को भी जज नहीं करना चाहिए। जितना हम जजमेंटल रहते हैं, अपने आप को अंदर से उतना ही खोखला करते रहते हैं। हफ्ते के बीच का समय रिलेशनशिप के लिए अच्छा है। एक अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे अपने पार्टनर के साथ। हफ्ते के अंत में उन लोगों के लिए अच्छा समय है जो अपने रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। यदि आप किसी से हेल्प मांगते हैं, किसी बाहरी इंसान से जो आप दोनों को ही जानता है, तो वो आपकी हेल्प बहुत हद तक कर सकता है, जिससे आपके रिलेशनशिप में दोबारा स्टेबिलिटी आ जाए। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। शुरुआत में हफ्ते के जितना कम बोलेंगे अपने लाइफ पार्टनर से उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि मिसकम्युनिकेशन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं।
हफ्ते के बीच का समय कंपैरेटिवली अच्छा है। आपके घर के बड़े सदस्य आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं यदि आपके बीच कोई मनमुटाव चल रहा है तो। तो किसी से मदद मांगने में हिचकिएगा मत। हफ्ते के अंत का समय वैवाहिक जोड़ों के लिए अच्छा नहीं है। एक तो आपके बीच में वाद विवाद होंगे, कोई बाहरी इंसान आपके वैवाहिक जीवन में विघ्न डालने का बहुत प्रयास करेगा, षड्यंत्र रचेगा। इस चीज़ से आपको थोड़ा बच के रहना है। फाइनेंसेस पे चलते हैं। इस हफ्ते आप अपने पैसे को लेकर बहुत सजग हो जाएंगे, सीरियस हो जाएंगे। सेविंग्स के बारे में सोचेंगे। वैसे भी साल ख़त्म हो रहा है, नया साल शुरू हो रहा है, तो आप बहुत सीरियस हो जाएंगे कि किस तरह से सेविंग्स बढ़ाएं, अपने इनकम के सोर्सेस किस तरह से बढ़ाएं। हफ्ते के बीच में फिजूल का खर्चा थोड़ा बहुत कर सकते हैं, जिस पे बाद में आपको ग्लानि होगी। हफ्ते के अंत में खर्चा आपका थोड़ा अचानक से बढ़ सकता है, जिस पे आपका कोई नियंत्रण नहीं रहेगा। सेहत की बात करें तो हफ्ते की शुरुआत में आंखों से संबंधित प्रॉब्लम, साथ ही में आपको स्किन डिसऑर्डर्स थोड़ा तंग कर सकते हैं। हफ्ते के बीच में लोअर बैक में प्रॉब्लम रहेगी और हफ्ते के अंत में आपको एंजाइटी डिसऑर्डर्स काफ़ी तंग कर सकते हैं। चलते हैं मूलांक दो की तरफ। जिनका जन्म दो, ग्यारह, बीस और उनतीस तारीख को हुआ होता है, उनका मूलांक होता है दो और उनके मूलांक के स्वामी होते हैं चंद्रमा यानी कि मून। जनरल प्रेडिक्शंस से स्टार्ट करते हैं। आपके लिए जनरली ये हफ्ता बहुत पॉजिटिव दिख रहा है। कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आ सकती है जिसका बहुत समय से वेट कर रहे थे। इच्छा पूर्ति होगी, लाभ प्राप्ति होगी। कोई काम बहुत समय से अटक रहा था, उसके संबंध में कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। किसी बुरी चीज़ का अंत हो सकता है, किसी पॉजिटिव चीज़ का आरंभ हो सकता है। बहुत पॉजिटिव दिख रहा है आपके लिए ये हफ्ता। इस हफ्ते के अंत में आपको कोई बहुत पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है जो आपको बहुत उत्साहित, बहुत खुश कर देगी। करियर की तरफ चलते हैं। करियर में जो लोग जॉब करते हैं स्पेशली उनके लिए थोड़ा ज़्यादा सोचेंगे आप ज़रूरत से ज़्यादा। वैसे भी जो मूलांक दो के जातक होते हैं बहुत काल्पनिक होते हैं, इनका जो सोचने की क्षमता होती है बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन कभी-कभी ये बहुत ज़्यादा ही सोच विचार कर लेते हैं और अपने लिए ही कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट कर लेते हैं। तो कार्य क्षेत्र में, करियर में उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि ओवर थिंकिंग नहीं करनी। थोड़े एडजस्टमेंट करने पड़ सकते हैं आपको, उस चीज़ का थोड़ा ध्यान दीजिएगा, थोड़े फ्लेक्सिबल रहेगा, अपने एटीट्यूड में थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी फ्लेक्सिबिलिटी रखिएगा। साथ ही मैं एक चीज़ कहूँगा कि बिगर प्लानिंग करिए, छोटी मोटी प्लानिंग तो चलती रहती है। अपने करियर को आगे बढ़ाने के लिए इस हफ्ते से थोड़ी बिगर प्लानिंग करेंगे तो अच्छा रहेगा। एजुकेशन से रिलेटेड, टूरिज्म से रिलेटेड आपका कोई भी काम है तो ये हफ्ता बहुत अच्छा रहेगा। बिजनेस पे चलते हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं ये हफ्ता बहुत अच्छा दिख रहा है, एटलीस्ट शुरुआत बहुत अच्छी रहेगी। पैसे के हिसाब से हो, नई अपॉर्चुनिटीज़ के हिसाब से हो, हर तरह से बहुत पॉजिटिव दिख रहा है ये हफ्ता। हफ्ते के बीच में कुछ ट्रांसफॉर्मेशन लाने पड़ेंगे आपको, चेंजेस लाने पड़ेंगे जिससे आपके बिजनेस में फ़ायदा मिले। थोड़े कंफ्यूज रह सकते हैं आप अपने बिजनेस को लेकर, specially mid of the week में। हफ्ते के अंत में एनर्जी आपकी बहुत इंटेंस रहेगी अपने बिजनेस में, लेकिन शायद रिजल्ट उस हिसाब से नहीं मिल पाएंगे, जिसके कारण थोड़े फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे। एक चीज़ कहूँगा कि आने वाले समय में आपको उसके अच्छे रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई मत रखिएगा, जो काम आ रहा है अपने बिजनेस में उसको ढंग से कीजिए, आने वाले समय में उसके पॉजिटिव रिजल्ट आपको अवश्य मिलेंगे। रिलेशनशिप की तरफ चलते हैं। डिटर्मिनेशन थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा अपने रिलेशन के प्रति, अपने पार्टनर के प्रति प्रति थोड़ा आपका कमिटमेंट लेवल कम हो रहा है, उस पर थोड़ा काम कीजिए। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो हफ्ते के बीच में दोनों मिलके यदि उसका सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेंगे, थोड़े एफर्ट्स आपकी तरफ से ज़्यादा लगेंगे तो चीज़ें बहुत हद तक ठीक हो जाएंगी। कुछ कन्फ्यूजन की स्थिति, भ्रम की स्थिति यदि हो गई थी आप दोनों के बीच में, तो हफ्ते के अंत तक बहुत हद तक चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत बहुत अच्छी नहीं दिख रही जो लोग मैरिड हैं उनके लिए। अपने दिमाग में अजीब अजीब से ख्याल ले आएंगे, मन घड़ंत बातें सोचेंगे जिनका वास्तविकता से दूर दूर से कोई नाता नहीं होगा। एटलीस्ट मोस्ट ऑफ जो आपके ख्याल आएंगे, आपके दिमाग में थॉट्स आएंगे, वो प्रैक्टिकलिटी से बहुत दूर होंगे। इसके कारण अपनी मैरिड लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट कर लेंगे।
हफ्ते के बीच का समय कंपैरेटिवली अच्छा रहेगा। जो प्रॉब्लम्स आ रही है उसको हंसी मजाक से यदि सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। हफ्ते के अंत का समय बहुत अच्छा है वैवाहिक जीवन के लिए। अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे, प्रॉब्लम्स बहुत हद तक ठीक हो जाएंगी, कोऑपरेशन रहेगा, कम्युनिकेशन बढ़ेगा। अच्छा समय है हफ्ते के अंत का। अगर कंपेयर करें तो हफ्ते की शुरुआत से हफ्ते के अंत का समय बहुत अच्छा है आपके लिए। खर्चे की बात कर लेते हैं, फाइनेंसेस की बात कर लेते हैं। हफ्ते की शुरुआत में आपका अपने बच्चों पर खर्चा हो सकता है, पढ़ाई पर खर्चा हो सकता है, किताबों पर खर्चा हो सकता है। हफ्ते के बीच के समय भी खर्चा थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। कुछ खर्चे ऐसे होंगे जिन पे कंट्रोल आपका बिल्कुल भी नहीं रहेगा। हफ्ते के अंत में थोड़ा पैसे को लेकर आप सजग हो जाएंगे और सेविंग्स के बारे में सोचेंगे। हफ्ते के अंत में अच्छे योग भी बने हुए हैं, अच्छा पैसा आप अर्जित कर सकते हैं हफ्ते के अंत में। सेहत पे चलते हैं, हेल्थ की बात कर लेते हैं। हफ्ते की शुरुआत में आपको टांगों में दर्द रह सकती है। हफ्ते के बीच के समय में एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स और हफ्ते के अंत में आपको लोअर बैक में प्रॉब्लम काफ़ी तंग करेगी। अब चलते हैं मूलांक तीन की तरफ। जिनका जन्म तीन, बारह, इक्कीस और तीस तारीख को हुआ होता है उनका मूलांक होता है तीन और मूलांक के स्वामी होते हैं बृहस्पति। जनरल प्रेडिक्शन से स्टार्ट करते हैं। ये हफ्ता आपके लिए वैसे काफ़ी पॉजिटिव दिख रहा है। कुछ पॉजिटिव न्यूज़ हफ्ते की शुरुआत में ही आ सकती है, जिसका आप वेट तो नहीं कहूँगा, लेकिन जिसके बारे में आपने सोचना ही बंद कर दिया था कि हाँ अब ये चीज़ नहीं हो सकती, इस हफ्ते उससे संबंधित कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। यात्रा के योग बन रहे हैं इस हफ्ते आपके, अचानक से यात्रा करनी पड़ सकती है, लेकिन बहुत हद तक वो यात्रा आपके लिए शुभ होगी, लाभकारी होगी। कोई ऐसी आपकी इच्छा थी जो बहुत समय से पूरी नहीं हो पा रही थी, इस हफ्ते में वो इच्छा भी आपकी पूरी हो सकती है। पॉजिटिव हफ्ता दिख रहा है आपके लिए ये आने वाला। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है हफ्ते की शुरुआत में, वाद विवाद हो सकते हैं, कम्युनिकेशन गैप आ सकता है आपके कार्य क्षेत्र में। हफ्ते के बीच में बहुत सारे चेंजेस आ जाएंगे आपके करियर में, आपकी जॉब में, जहाँ पे भी आप काम करते हैं। शायद काम का प्रेशर कुछ ज़्यादा हो जाए, ईयर एंड है, नए साल की शुरुआत हो रही है, हो सकता है कुछ ऐसा काम आ जाए जो आपके प्रोफाइल से विपरीत है, उसके कारण थोड़े से विचलित आप रह सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा आप चेंजेस को एक्सेप्ट कर लेंगे और उनमें अच्छा ही रिजल्ट लेके आएंगे।
हफ्ते का अंत कंपैरेटिवली बहुत अच्छा है, भाग्य साथ देगा आपका। आपका वैसे परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, लेकिन अपने बॉसेस से, अपने सीनियर से थोड़े वाद विवाद हो सकते हैं हफ्ते के अंत में। अगर एमएनसी में काम करते हैं, बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं, इंश्योरेंस से संबंधित कुछ भी काम करते हैं, तो ये हफ्ता आपके लिए अच्छा दिख रहा है। बिजनेस पे चलते हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं, ओवरऑल ये हफ्ता बहुत शुभ है आपके लिए। पैसे के हिसाब से कहिए, भाग्य के हिसाब से कहिए, अपने बिजनेस के मान सम्मान के हिसाब से कहिए, हर चीज़ के हिसाब से ये हफ्ता बहुत अच्छा है बिजनेस जो करते हैं उन लोगों के लिए। इस हफ्ते का फ़ायदा आपको भरपूर तरीके से उठाना चाहिए। थोड़ी सीरियसनेस रह सकती है आपकी वाणी में, जिस पे अगर कंट्रोल कर लिया तो अच्छा रहेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं उनको मधुभाषी होना ही चाहिए, कभी ना कभी कहीं ना कहीं वो चीज़ काम आती ही है। इंटीरियर डिज़ाइनिंग से जुड़ा, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी बिजनेस आपका है तो आपके लिए ये हफ्ता बहुत अच्छा रहने वाला है। रिलेशनशिप की तरफ चलते हैं। थोड़ा प्रॉब्लमेटिक लग रहा है रिलेशनशिप इस हफ्ते का। ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश मत कीजिएगा अपने पार्टनर को, वरना चीज़ें और बिगड़ जाएंगी। थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना आपको पड़ सकता है अपने रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी बनाए रखने के लिए। एक चीज़ कहूँगा कि जितना कम बोलेंगे स्पेशली हफ्ते के अंत में, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा रिलेशनशिप में। वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं। वैवाहिक जीवन के लिए ये हफ्ता अच्छा दिख रहा है। कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, कुछ चीज़ें पूरी नहीं लग रही थी, तो हफ्ते की शुरुआत में ही एक पूर्णता का भाव आता हुआ दिखेगा। थोड़ा अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल रखेंगे, अपनी इंटेंसिटी पे कंट्रोल रखेंगे तो हफ्ता बहुत स्टेबल रहेगा, वरना चीज़ें थोड़ी बिगड़ सकती हैं। हफ्ते के अंत में थोड़े नेगेटिव थिंकिंग के कारण अपने आप ही अपनी मैरिड लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आप क्रिएट कर सकते हैं। फाइनेंसेस एंड एक्सपेंसेस पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत में मिसकम्युनिकेशन के कारण कुछ खर्चा आपका हो सकता है। मिसमैनेजमेंट शायद सही वर्ड रहेगा, मिसमैनेजमेंट के कारण आपका कुछ खर्चा हो सकता है। हफ्ते के बीच में अपने फाइनेंशियल सिचुएशन को लेकर थोड़े चिंतित रहेंगे। ये सोचेंगे कि शायद मेरी सेविंग्स, मेरी इनकम इस समय अच्छी नहीं है, पूरी नहीं है, पर्याप्त नहीं है, उसको लेकर थोड़े चिंतित रहेंगे और आपको उस पर काम करना चाहिए।
हफ्ते के अंत में अचानक से बहुत खर्चा हो सकता है, जिसको यदि कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। हेल्थ पे चलते हैं, सेहत पे चलते हैं। हफ्ते के शुरुआत में फीवर हो सकता है आपको, बॉडी की हीट बढ़ सकती है, पित्त रोग तंग कर सकते हैं। साथ ही में इस हफ्ते आपको ब्लड डिसऑर्डर्स भी तंग करेंगे, साथ ही में एंग्जाइटी की प्रॉब्लम भी आपको थोड़ी बहुत तंग कर सकती है। हफ्ते के अंत में स्लीप डिसऑर्डर्स भी आपको थोड़े तंग करेंगे। अब चलते हैं मूलांक चार की तरफ। जिनका जन्म चार, तेरह, बाईस और इकतीस तारीख को होता है, उनका मूलांक होता है चार और आपके मूलांक का आधिपत्य होता है राहु देवता के पास। जनरल प्रिडिक्शन से स्टार्ट करते हैं। ये हफ्ता एक चीज़ कहूँगा कि अपने किसी पुराने दोस्त को याद कीजिए जिनसे बहुत समय से कांटेक्ट नहीं कर पाए हैं। जब हम लाइफ में आगे बढ़ते हैं, उम्र बढ़ती है, तो कभी-कभी दोस्तों का साथ छूट जाता है। बहुत दिल करता है उनसे बात करने का, मिलने का, पर इतनी चीज़ों में हम फंस के रह जाते हैं कि पुराने दोस्तों से बात नहीं हो पाती। तो इस हफ्ते अपने किसी पुराने दोस्त से मिलिए, उनसे बात कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। किसी चीज़ में आपको हेल्प चाहिए, गाइडेंस चाहिए, तो उसके लिए किसी से बात कीजिए। अकेले ही बैठे रहेंगे, सोच सोच कर उस चीज़ को बड़ा बना देंगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा। यदि कोई प्रॉब्लम है तो किसी के साथ इस हफ्ते डिस्कस कीजिए। इस हफ्ते यात्रा के योग बन सकते हैं अचानक से हफ्ते के अंत में। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, ये हफ्ता आपके लिए ठीक ठाक दिख रहा है। हफ्ते की शुरुआत में थोड़ा ओवर इमोशनल, ओवर सेंसिटिव रह सकते हैं। इंट्यूशन लेवल अच्छा रहेगा, इमेजिनेशन अच्छी रहेगी, लेकिन अगर आपको आपके काम के लिए तारीफ नहीं मिली तो बहुत लो फील कर सकते हैं। हफ्ते के बीच का समय बहुत अच्छा है, स्टेबिलिटी दिख रही है। फूड इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ आपका काम है तो ये हफ्ते के बीच का समय आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। पैसे के हिसाब से भी अच्छा समय है। हफ्ते के अंत का भी समय ठीक है जॉब के लिए, लेकिन जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लीजिएगा। जॉब छोड़ने के चांसेस बन रहे हैं आपके, नई जॉब के चांसेस बन रहे हैं, लेकिन अभी जब तक सब कुछ कंक्रीट नहीं हो, सब कुछ पक्का नहीं हो, कोई निर्णय मत लीजिएगा। बिजनेस पे चलते हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं, हफ्ते की शुरुआत का समय बहुत शुभ है, अच्छे योग बने हुए हैं, लक्ष्मी योग है, पैसा ज़रूर आएगा। हफ्ते के बीच का समय भी आपके लिए बहुत शुभ दिख रहा है।
अगर आपके बिजनेस में कुछ काम अटक रहे थे, कुछ काम डिले हो रहे थे, उन सबसे रिलेटेड कोई पॉजिटिव न्यूज़ आपको हफ्ते के बीच में मिल सकती है। हफ्ते के अंत का समय है अपने बिजनेस को एनालाइज करने का। साल की शुरुआत हो जाएगी, थोड़ा अपने बिजनेस के बारे में प्लानिंग करेंगे, एनालिसिस करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। कोई ट्रेड का काम है आपका जिसमें सामान का बहुत लेन देन होता है या लिक्विड से जुड़ा कुछ काम है, तो ये हफ्ता आपके लिए अच्छा रहेगा। रिलेशनशिप की तरफ चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत में इमोशनल कंपैटिबिलिटी अच्छी रहेगी, एक दूसरे को समझेंगे, एक दूसरे की बातों को समझेंगे, उन पे गौर करेंगे। हफ्ते के बीच में यही कहूँगा कि थोड़ा कम्युनिकेशन ठीक करने की कोशिश कीजिए। शायद एक शेल में घुस जाएंगे हफ्ते के बीच में, किसी से बात करने का दिल नहीं करेगा, पर्टिकुलरली अपने पार्टनर से। अगर ऐसी सिचुएशन होती है तो थोड़ा सा कम्युनिकेशन ठीक करने की कोशिश कीजिएगा, वरना वो आपकी इस चीज़ को गलत समझ सकते हैं। हफ्ते के अंत का समय बहुत अच्छा नहीं दिख रहा रिलेशनशिप के लिए, कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती है। जिनके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो अपने रिलेशनशिप को अंत करने के बारे में भी सोच सकते हैं। वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं। ये हफ्ता मिला जुला रहेगा। हफ्ते की शुरुआत में बहुत सारे चेंजेस आएंगे मैरिड लाइफ में जिसको शायद हैंडल नहीं कर पाएंगे। हफ्ते के बीच का समय कंपैरेटिवली अच्छा दिख रहा है, स्टेबल दिख रहा है। आपकी तरफ से एनर्जी बहुत प्योर रहेगी। अगर आपके पार्टनर भी रेसिप्रोकेट करते हैं तो अच्छा समय जाएगा। हफ्ते के अंत में बहुत एग्जॉस्टेड फील करेंगे, अपने आप को बंधा हुआ फील करेंगे शादी के बंधन में। कई बार मन में ख्याल आएगा कि इस शादी के बंधन से निकल जाऊं। फाइनेंसेस और एक्सपेंसेस की बात कर लेते हैं, खर्चों की बात कर लेते हैं। हफ्ते की शुरुआत में हेल्थ पे थोड़ा खर्चा होगा, घर वालों की इच्छाएं पूरे करने पे थोड़ा खर्चा होगा। हफ्ते के बीच में थोड़े आपको लॉसेस हो सकते हैं, खर्चे बढ़ सकते हैं, पैसों को लेकर काफ़ी चिंतित रहेंगे। हफ्ते के अंत का समय कंपैरेटिवली बहुत अच्छा है, पैसा आएगा, धनयोग बने हुए हैं, बहुत पॉजिटिव है। हफ्ते के अंत का समय पैसे के हिसाब से सेविंग्स के बारे में भी बहुत सीरियस हो जाएंगे। सेहत की, हेल्थ की बात कर लेते हैं। हफ्ते की शुरुआत में एसिडिटी की प्रॉब्लम, और यदि आपने बहुत ऑयली स्पाइसी खाना खाया तो आपका पेट खराब हो सकता है, बहुत प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। हफ्ते के बीच में लोअर बैक में दर्द, कमर में दर्द रह सकती है, और हफ्ते के अंत में आपको बीपी की प्रॉब्लम और रक्त विकार तंग कर सकते हैं। अब चलते हैं मूलांक पाँच की तरफ। जिनका जन्म पाँच, चौदह और तेईस तारीख को हुआ होता है उनका मूलांक होता है पाँच और आपके मूलांक के स्वामी हैं बुध यानी कि मरकरी। जनरल प्रेडिक्शन से स्टार्ट करते हैं। यह हफ्ता बहुत पॉजिटिव दिख रहा है आपके लिए। ओवरऑल एनर्जी का लेवल बहुत हाई रहेगा।
स्पेशली हफ्ते की शुरुआत में बहुत हाई, बहुत पॉजिटिव एनर्जी रहेगी, कॉन्फिडेंस लेवल भी अच्छा रहेगा। हफ्ते के बीच में भी कॉन्फिडेंस का लेवल बहुत अच्छा दिख रहा है, जिसके कारण लाइफ के हर एस्पेक्ट में आपको मदद मिलेगी। हफ्ते के अंत में एक चीज़ कहूँगा कि ज़्यादा सोचिएगा मत, चिंताओं को ज़्यादा महत्व मत दीजिएगा अपनी ज़िंदगी में, वरना नेगेटिव सोच सोच कर बाकी चीज़ों पे आप से आपका दिमाग, आपका ध्यान हट जाएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं ये हफ्ता अच्छा दिख रहा है, पूरी अथॉरिटी रहेगी। एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे काम करते हैं, ऐसा कुछ काम करते हैं जहाँ पे एग्जीक्यूटिव पावर्स होती है आपके पास, तो ये हफ्ता आपके लिए अच्छा दिख रहा है। कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा कार्यक्षेत्र में, ग्रोथ के चांसेस मिल सकते हैं। एक चीज़ कहूँगा कि हफ्ते के अंत तक आते आते थोड़ा एग्रेशन आप में आ सकता है, वो थोड़ा प्रॉब्लमेटिक आपको, आपके लिए हो सकता है। अगर इंटीरियर डिज़ाइनिंग से जुड़ा, मेटल से जुड़ा या फिर ट्रांसपोर्ट से जुड़ा कुछ भी आप काम करते हैं तो ये हफ्ता आपके लिए अच्छा दिख रहा है। बिजनेस पे चलते हैं, जो लोग बिजनेस करते हैं आपके लिए ये हफ्ता पॉजिटिव ही दिख रहा है। थोड़े एफर्ट्स इस हफ्ते ज़्यादा करने पड़ेंगे, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी और उस मेहनत के आपको रिजल्ट भी अच्छे मिलेंगे। थोड़ा ओवर इमोशनल हो सकते हैं, सेंसिटिव रह सकते हैं हफ्ते की शुरुआत में, लेकिन जैसे जैसे समय बीतेगा चीज़ें ठीक हो जाएंगी। हफ्ते के बीच में कम्युनिकेशन पे काम करना होगा आपको, अपने क्लाइंट्स के साथ, अपने पार्टनर्स के साथ कम्युनिकेशन बेटर करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। हफ्ते के अंत का समय मिला जुला है, अचानक से आपको प्रॉफिट हो सकता है, कोई बहुत अच्छी डील मिल सकती है, लेकिन कोई आपको ठगने की, आपको बेवकूफ़ बनाने की भी कोशिश कर सकता है, थोड़ा संभल के रहें। मीडिया से जुड़ा, इंटरनेट से जुड़ा कोई भी बिजनेस है आपका, सोशल मीडिया से जुड़ा, तो आपके लिए ये हफ्ता अच्छा है। रिलेशनशिप की तरफ चलते हैं। इमोशंस का बहाव हफ्ते की शुरुआत में बहुत ज़्यादा दिख रहा है, जिसको कंट्रोल शायद नहीं कर पाएंगे और उस इमोशन के बहाव में कुछ उल्टा सीधा कर देंगे, कह देंगे, जो थोड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। हफ्ते के बीच में थोड़ा एग्रेशन आपके बीच में आ सकता है, आपके अंदर आ सकता है, लेकिन एक चीज़ कहूँगा, यदि अपने पार्टनर से कुछ कहने से बहुत समय से हिचक रहे थे तो उसके लिए सही टाइम है। जो भी आपको उनको कन्फ्रंट करना है हफ्ते के बीच में कर दीजिएगा। हफ्ते के अंत में उन लोगों के लिए कोई अच्छी खबर आ सकती है जिनके रिलेशनशिप में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही थी। जो भी नेगेटिविटी है बहुत हद तक आप दोनों के बीच में दूर होते हुए दिख रही है।
वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं। अच्छा खासा दिख रहा है ये हफ्ता। ट्रस्ट की जो कमी हो गई थी वो दोबारा आएगा। आपकी तरफ से प्रयास होंगे, आपके पार्टनर की तरफ से प्रयास होंगे, आपके लाइफ पार्टनर की तरफ से। मैं यही कहूँगा कि थोड़ा ट्रस्ट डेवलप करने की कोशिश कीजिए, स्पेशली जिनकी मैरिड लाइफ थोड़ी प्रॉब्लमेटिक चल रही है या फिर जिनकी रिसेंटली ही शादी हुई है। कुछ नई शुरुआत करना चाहते थे, कुछ नए चेंजेस लाना चाहते थे वैवाहिक जीवन में, उसके लिए अच्छा हफ्ता है। हफ्ते के अंत में अपने पार्टनर को बहुत अच्छी तरह से समझेंगे, इमोशनल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। खर्चों की तरफ चलते हैं, फाइनेंस की तरफ चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत का समय पैसे के हिसाब से अच्छा है, कुछ अच्छी न्यूज़ आ सकती है पैसे के हिसाब से, गवर्नमेंट की तरफ से कुछ लाभ मिल सकता है और सेविंग्स भी आप करने के बारे में सोचेंगे। हफ्ते के बीच का समय खर्चों के हिसाब से बहुत अच्छा नहीं दिख रहा, मतलब कि खर्चे आपके ज़्यादा होंगे। कंट्रोल करने की बहुत कोशिश करेंगे, लेकिन कोई चीज़ ऐसी पसंद आ जाएगी जो शायद आपके बजट से बाहर भी हो, तब भी उसको लेने का पूरा प्रयास करेंगे। हफ्ते के अंत का समय अच्छा है, सेविंग्स के बारे में सोचेंगे, आपको अकस्मात धन लाभ हो सकता है हफ्ते के अंत में। सेहत पे चलते हैं, हेल्थ पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत अच्छी दिख रही है, कोई प्रॉब्लम यदि आपको हेल्थ की थी तो उससे रिकवरी हो सकती है। हफ्ते के बीच में आपको ब्लड डिसऑर्डर्स, रक्त विकार और हाई बीपी की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी। हफ्ते का अंत भी हेल्थ के हिसाब से अच्छा दिख रहा है, कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं दिख रही। आप चलते हैं मूलांक छः की तरफ। जिनका जन्म छः, पंद्रह और चौबीस तारीख को हुआ होता है उनका मूलांक होता है छः और आपके मूलांक के स्वामी है शुक्र यानी कि वीनस। जनरल प्रेडिक्शन से स्टार्ट करते हैं। ये हफ्ता ठीक ठाक है आपके लिए। किसी से गाइडेंस यदि चाहिए थी किसी भी चीज़ को लेकर, व्यक्तिगत ज़िंदगी हो, प्रोफेशनल ज़िंदगी हो, तो आपको इस हफ्ते वो गाइडेंस, वो हेल्प मिल सकती है। काफ़ी भावुक रहेंगे, इमोशनल रहेंगे इस हफ्ते। आपके अंदर लोगों में प्यार बांटने का भाव रहेगा, लोगों की हेल्प करने का भाव रहेगा, जो कि अच्छा भी है। एक चीज़ कहूँगा कि इस हफ्ते अपनी हेल्थ पे फोकस कीजिए, बाकी चीज़ों को थोड़ी कम प्रायोरिटी देंगे तब भी चलेगा। अपनी सेहत का आपको बहुत ध्यान रखना है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आपके लिए हफ्ता अच्छा ही दिख रहा है। काफ़ी क्रिएटिव रहेंगे हफ्ते की शुरुआत में, लेकिन साथ ही साथ ओवर इमोशनल भी हो सकते हैं। हफ्ते के बीच में करियर में पूरी अथॉरिटी रहेगी, लेकिन यही अथॉरिटी एग्रेशन में बदल सकती है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वैसे हफ्ते के बीच का समय बहुत अच्छा है आपके लिए जॉब के हिसाब से। हफ्ते के अंत का समय भी बहुत अच्छा दिख रहा है। स्टेबिलिटी रहेगी करियर में, कोई अच्छी न्यूज़ भी मिल सकती है। भाग्य भी आपका पूरा साथ देगा कार्य क्षेत्र में। इंश्योरेंस से जुड़ा, फॉरेन से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, हफ्ता पॉजिटिव है।
बिजनेस की तरफ चलते हैं। बिजनेस के लिए भी ये हफ्ता अच्छा ही दिख रहा है। हफ्ते की शुरुआत में थोड़े ऑब्स्टेकल्स आ सकते हैं, खर्चे बढ़ सकते हैं, थोड़े से लॉसेस हो सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे हफ्ता आगे बढ़ेगा चीज़ें स्टेबल होंगी। हफ्ते के बीच में आपको कोई बहुत अच्छा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। पैसे के हिसाब से भी हफ्ते के बीच का समय अच्छा दिख रहा है। हफ्ते के अंत का समय भी ठीक ठाक है, लेकिन एग्रेशन आपको थोड़ा नुकसान पहुंचा सकती है बिजनेस में। फूड इंडस्ट्री से जुड़ा, ट्रैवल से जुड़ा, पब्लिक डीलिंग से जुड़ा कोई भी बिजनेस है, हफ्ता अच्छा दिख रहा है। रिलेशनशिप की तरफ चलते हैं। अपने वैल्यू, अपनी वैल्यू आपको दोबारा स्थापित करनी पड़ेगी अपने रिलेशनशिप में, जो कहीं खो सी गई है। आपके पार्टनर आपको फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं, आपकी ज़्यादा वैल्यू नहीं कर रहे, आपको ज़्यादा इज्जत नहीं दे रहे, टाइम नहीं दे रहे, तो ये सब चीज़ें आपको खुद ही ठीक करनी है। अपनी वैल्यू दोबारा स्थापित कीजिए अपने रिलेशनशिप में। यह हफ्ता वैसे जैसे जैसे आगे बढ़ेगा रिलेशनशिप के लिए अच्छा समय है। अपने पार्टनर के साथ कहीं घूमने जाने का मौका मिल सकता है और हफ्ते के अंत में बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे अपने पार्टनर के साथ। वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं। वैवाहिक जीवन के लिए एक ही चीज़ कहूँगा कि यदि आप चाहते हैं कि वैवाहिक जीवन में चेंजेस आए, कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी तो वो हटें, तो आपको पहले अपने आप को बदलना पड़ेगा, फिर अपने लाइफ पार्टनर से कुछ एक्सपेक्ट कीजिए। पहले खुद चेंजेस लाइए, फिर उनसे एक्सपेक्ट कीजिए। हफ्ते के बीच का समय वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा नहीं है, कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, कुछ मेजर प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, थोड़ा धैर्य रखिएगा। हफ्ते के अंत का समय कंपैरेटिवली अच्छा रहेगा, बातचीत बेटर होगी, फिजिकल कंपैटिबिलिटी, इमोशनल कंपैटिबिलिटी अच्छी दिख रही है। किसी चीज़ का मिलके दोनों वेट कर रहे थे उसके संबंध में पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। फाइनेंसेस एंड एक्सपेंसेस की तरफ चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत का समय अच्छा है, खर्चों पे कंट्रोल रहेगा, सेविंग्स के तरफ आपका ध्यान जाएगा। आ, कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं है, उन पे खर्चा हो सकता है, वरना हफ्ते की शुरुआत का समय अच्छा है। हफ्ते के बीच में खर्चे बढ़ेंगे, लॉसेस होंगे, अनावश्यक खर्चे होंगे जिनके कारण काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे आप। हफ्ते के अंत के समय भी थोड़े खर्चे ज़्यादा दिख रहे हैं। लेजीनेस के कारण आपके हाथ से कोई पैसे से रिलेटेड अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस हो सकती है। सेहत पे चलते हैं, हेल्थ पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत में आंखों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी और कुछ मेजर भी हो सकता है, थोड़ा आंखों की तरफ ध्यान दें। हफ्ते के बीच में भी आंखों से संबंधित ही प्रॉब्लम दिखा रहा है और हफ्ते के अंत में आपको सर से संबंधित एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स और स्लीप डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। अब चलते हैं मूलांक सात की तरफ। जिनका जन्म सात, सोलह और पच्चीस तारीख को होता है उनका मूलांक होता है सात और आपके मूलांक के स्वामी है केतु।
जनरल प्रेडिक्शन से स्टार्ट करते हैं। कोई काम आपका बहुत समय से अटक रहा था, उसके संबंध में कोई पॉजिटिव न्यूज़ आपको इस हफ्ते मिल सकती है। काफ़ी चेंजेस आ सकते हैं आपके लाइफ में, उनको एक्सेप्ट करके आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। एक चीज़ कहूँगा कि हफ्ते के अंत में अपने विचारों में, अपने थॉट्स में, थिंकिंग प्रोसेस में एक ओपननेस रखेंगे तो कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपको शायद मिल सकती है। करियर की तरफ चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं और अपने करियर में, अपनी जॉब में आगे बढ़ना चाहते हैं, कुछ चेंज लाना चाहते हैं, तो अब कुछ आपको प्रैक्टिकलिटी में भी करना पड़ेगा। काफ़ी सोच विचार हो गया, अब उन थॉट्स को एग्जीक्यूट करके एक्शन में बदलने का समय आ गया है। ये हफ्ता उसके लिए उपयुक्त है। हफ्ते के बीच का समय थोड़ा डल सा जाएगा, कुछ होगा नहीं आपके करियर में। बार-बार मन में आएगा कि इस करियर से आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा, स्पेशली प्रोफेशनल सेटिस्फैक्शन जो होता है उसकी कमी रहेगी हफ्ते के बीच में आपके करियर में। हफ्ते के अंत का समय कंपैरेटिवली अच्छा है जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए। आपकी इमेज बेटर होगी, पॉपुलैरिटी गेन कर सकते हैं। बहुत पॉजिटिव समय है हफ्ते के अंत का करियर के लिए। जो लोग पब्लिक डीलिंग से रिलेटेड कुछ भी जॉब करते हैं उनके लिए हफ्ता पॉजिटिव है। बिजनेस पे चलते हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं ये हफ्ता ओवरऑल अच्छा दिख रहा है। हफ्ते की शुरुआत में ही कोई प्रॉफिट हो सकता है, पैसे से रिलेटेड अच्छी न्यूज़ आ सकती है, बिगड़े हुए काम बन सकते हैं। हफ्ते के बीच का समय भी बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा अपने कम्युनिकेशन पे ध्यान देना पड़ेगा, अपने पार्टनर्स से, अपने क्लाइंट्स के साथ। हफ्ते के अंत में कुछ गलत निर्णय के कारण, लेजीनेस के कारण, पर्याप्त एफर्ट्स ना करने के कारण कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी अपने बिजनेस के लिए गंवा सकते हैं। केमिकल से जुड़ा, गैजेट से जुड़ा, कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो अच्छा रहेगा ये हफ्ता। रिलेशनशिप की तरफ चलते हैं। रिलेशनशिप के लिए हफ्ते की शुरुआत अच्छी दिख रही है, हारमोनियस रिलेशन रहेगा, कंपैटिबिलिटी अच्छी रहेगी, बातचीत अच्छी होगी। हफ्ते के बीच में भी बहुत अच्छा कम्युनिकेशन का लेवल रहेगा, एक दूसरे को समझेंगे, एक दूसरे की संवेदनाओं को समझेंगे। लेकिन हफ्ते के अंत का समय इसके विपरीत अच्छा नहीं दिख रहा, बहुत प्रॉब्लम्स आ सकती है, वाद विवाद हो सकते हैं। रिलेशनशिप में अगर ऑलरेडी बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही है तो आप कोई बड़ा निर्णय लेने के बारे में भी सोच सकते हैं। वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं। वैवाहिक जीवन के लिए ये हफ्ता मिला जुला दिख रहा है। हफ्ते की शुरुआत में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती है जिसका शायद आपके घर के बड़े सॉल्यूशन निकाल दें।
हफ्ते के बीच के समय में थोड़ा कंट्रोल्ड रहेंगी चीज़ें, स्टेबल रहेंगी, लेकिन हफ्ते के अंत का समय वैवाहिक जीवन के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। काफ़ी वाद विवाद होंगे, चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती हैं। फाइनेंसेस एंड एक्सपेंसेस पे चलते हैं। ये हफ्ता ठीक ठाक है पैसे के हिसाब से। पैसा कमाने के लिए भाग्य साथ देगा हफ्ते की शुरुआत में, लेकिन कुछ रिलीजियस एक्टिविटी पे थोड़ा पैसा खर्च हो सकता है, पढ़ाई पर भी पैसा खर्च हो सकता है। हफ्ते के बीच में इमोशनल बाइंग कर सकते हैं, यानी कि एकदम या आप, आपका यदि मूड ख़राब हो गया, मूड लो हो गया, तो एकदम कुछ सामने आया और आपने ख़रीद लिया, जिसके बारे में बाद में आप सोचेंगे कि ये मेरे को चाहिए ही नहीं था, बहुत महंगा है। तो इस चीज़ पे थोड़ा कंट्रोल करेंगे तो अच्छा रहेगा। हफ्ते के अंत में यात्रा पे थोड़ा खर्चा ज़्यादा हो सकता है। सेहत की बात करें तो हफ्ते की शुरुआत में पित्त रोग बहुत तंग करेंगे, एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी। हफ्ते के बीच में लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे और हफ्ते के अंत में आपको वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम और कफ रोग तंग करेंगे। अब चलते हैं मूलांक आठ की तरफ। जिनका जन्म आठ, सत्रह और छब्बीस तारीख को होता है उनके, उनका मूलांक होता है आठ और मूलांक के स्वामी है शनिदेव यानी कि सैटर्न। जनरल प्रेडिक्शन से स्टार्ट करते हैं। अपने थॉट्स में पॉजिटिविटी रखेंगे, प्योरिटी रखेंगे तो अच्छा रहेगा। नेगेटिविटी में इंडल्ज हुए तो पूरा हफ्ता आपका खराब हो सकता है। अपना डिवोशन अपने लाइफ के हर एस्पेक्ट में बना के रखिएगा, अपने कर्तव्यों से पीछे मत हटिएगा। हफ्ते के अंत का समय किसी नई शुरुआत के लिए बहुत शुभ है। कुछ भी नई शुरुआत करना चाहते थे लाइफ के किसी भी एस्पेक्ट में, उसके लिए अच्छा है हफ्ते के अंत का समय। करियर पे चलते हैं। बहुत पॉजिटिव नहीं दिख रहा करियर के हिसाब से, अनिश्चितता बहुत रहेगी, वाद विवाद होंगे, आ, मान सम्मान को हानि पहुंच सकती है। बहुत पॉजिटिव नहीं दिख रहा करियर के हिसाब से ये हफ्ता। हफ्ते के बीच का समय अच्छा रहेगा, लेकिन हफ्ते की शुरुआत और हफ्ते की अंत बहुत अच्छी नहीं दिख रही। हफ्ते की शुरुआत में आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं, वाद विवाद ज़्यादा हो सकते हैं और हफ्ते के अंत का समय अनिश्चितता भरा रहेगा, चीज़ें क्लियर नहीं रहेंगी, जिसके कारण आप फ्रस्ट्रेटेड फील करेंगे। बिजनेस पे चलते हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए ये हफ्ता अच्छा है। कई चीज़ें आपके फेवर में जाएंगी, कुछ नई चीज़ की शुरुआत हो सकती है, आप कुछ नया चेंज लाने के बारे में सोच सकते हैं जो पॉजिटिव होगा। भाग्य बहुत साथ देगा आपका इस हफ्ते बिजनेस में, स्पेशली हफ्ते के बीच में, और हफ्ते के अंत में एक नई ऊर्जा आपके बिजनेस को प्राप्त हो सकती है। एजुकेशन से जुड़ा कोई भी बिजनेस करते हैं या फिर मैरिज से रिलेटेड आपका कोई बिजनेस है तो ये हफ्ता बहुत लाभकारी होगा। रिलेशनशिप पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत में नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्य साथ देगा। वैसे ये हफ्ता नॉर्मल जाना वाला है जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए।
आपके बीच की मिसकम्युनिकेशन दूर हो सकती है, कंपेटिबिलिटी बेटर हो सकती है। हफ्ते के बीच का समय बहुत अच्छा है, इसका फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। हफ्ते के अंत में छोटी छोटी चीज़ों के कारण वाद विवाद हो सकते हैं। जो छोटी छोटी चीज़ें हैं वो बहुत बड़ा आकार भी ले सकती हैं, तो थोड़ा धैर्य रखिएगा। वैवाहिक जीवन पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत का समय अच्छा दिख रहा है। अपने पार्टनर पार्टनर को समझेंगे, उनकी बातों को समझ के उन पे गौर करेंगे और आगे बढ़ेंगे। हफ्ते के बीच का समय वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा नहीं है। बहुत वाद विवाद होंगे, आर्ग्यूमेंट्स होंगे, झगड़े होंगे। और कंपैरेटिवली हफ्ते के अंत का समय अच्छा है। अपने पार्टनर के साथ बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे, अपनी बातें उनसे शेयर कर पाएंगे और कोई प्रॉब्लम भी है तो उसका मिलजुल के सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे। फाइनेंसेस की बात कर लेते हैं, एक्सपेंसेस की बात कर लेते हैं। हफ्ते की शुरुआत में खर्चे ज़्यादा होंगे, अनकंट्रोल्ड होंगे। हफ्ते के बीच में मिसमैनेजमेंट के कारण या फिर अचानक से कोई निर्णय लेने के कारण खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन पैसा भी हफ्ते के बीच में ज़रूर आएगा। हफ्ते के अंत का समय पैसे के हिसाब से अच्छा नहीं है, खर्चे बढ़ेंगे, लॉसेस हो सकते हैं। जहाँ से सोचा था पैसा आएंगे आएगा वहाँ से नहीं आ पाएगा। सेहत की बात करते हैं, हेल्थ की बात कर लेते हैं। हफ्ते की शुरुआत में एंग्जाइटी डिसऑर्डर, हफ्ते के बीच में चेस्ट संबंधित रोग, वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। हफ्ते के अंत में सर से संबंधित रोग बहुत तंग करेंगे। चलते हैं मूलांक नौ की तरफ। जिनका जन्म नौ, अट्ठारह, सत्ताईस तारीख को हुआ होता है उनका मूलांक होता है नौ और स्वामी होते हैं मंगल यानी कि मार्स। जनरल प्रेडिक्शन से स्टार्ट करते हैं। आपके लिए हफ्ता बहुत पॉजिटिव है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। भाग्य आपका हर चीज़ में साथ देगा। इस हफ्ते भाग्य का साथ आपको बहुत मिलने वाला है। कई बिगड़े हुए काम बन सकते हैं, रुके हुए काम बन सकते हैं, अचानक से पैसा भी आ सकता है। बहुत पॉजिटिव है आपके लिए ये हफ्ता। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए भी यही कहूँगा कि करियर में भी भाग्य आपका पूरा साथ देगा। हफ्ते की शुरुआत में स्पेशली भाग्य साथ देने वाला है। हफ्ते के बीच के समय को प्लानिंग के लिए यूज़ करेंगे, अपने करियर को आगे बढ़ाने के लिए यूज़ करेंगे, सोचेंगे, एनालाइज करेंगे तो अच्छा रहेगा। और हफ्ते के अंत का समय तो सबसे शुभ है। कोई बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आपको अपने करियर से रिलेटेड मिल सकती है। यह हफ्ता ओवरऑल आपके लिए बहुत अच्छा है वैसे भी, और करियर में भी बहुत अच्छी चीज़ें दिख रही हैं। बिजनेस पे चलते हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं, कोई डील हाथ से निकल गई थी हफ्ते के शुरुआत में, वो वापस आ सकती है। अचानक से कोई बहुत बड़ा ऑर्डर आ सकता है। हफ्ते के बीच का समय भी आपके लिए बहुत पॉजिटिव दिख रहा है।
कोई लॉस अगर हो गया था उसकी भरपाई भी हो सकती है हफ्ते के बीच में। हफ्ते के अंत में थोड़ा आपको एनालाइज करना पड़ेगा कि बिजनेस में क्या कमी रह रही है और उस हिसाब से आगे बढ़ना पड़ेगा। एजुकेशन इंडस्ट्री से जुड़ा कोई भी बिजनेस करते हैं तो बहुत लाभ होगा आपको। रिलेशनशिप पे चलते हैं। हफ्ते की शुरुआत का समय नॉर्मल सा रहेगा, ज़्यादा कम्युनिकेशन आप दोनों के बीच में नहीं होगा, शायद डेलिबरेटली भी हो सकता है, ज़्यादा आप बातचीत नहीं करना चाहेंगे। हफ्ते के बीच का समय अच्छा रहेगा, अच्छा एक्सपीरियंस शेयर करेंगे अपने पार्टनर के साथ, अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे। हफ्ते के अंत में आपकी तरफ से एनर्जी इंटेंसिटी बहुत हाई रहेगी। देख लीजिएगा कि क्या आपके पार्टनर उस एनर्जी को मैच कर पा रहे हैं, वरना अपने अंदर थोड़ा धैर्य रखिएगा। वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि कोई फॉल्स कमिटमेंट मत दीजिएगा हफ्ते की शुरुआत में और पूरे हफ्ते में ही, वरना लॉन्ग टर्म नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। हफ्ते के बीच का समय चीज़ें थोड़ी अनस्टेबल हो सकती हैं, थोड़ा कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। जितना जितना कम बोलेंगे आप हफ्ते के बीच में उतना आपके लिए अच्छा है। हफ्ते के अंत में थोड़े वाद विवाद आपके अपने पार्टनर के साथ हो सकते हैं, आपकी तरफ से एग्रेशन थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। एक्सपेंसेस की, खर्चे की बात कर लेते हैं और फाइनेंसेस की बात कर लेते हैं। हफ्ते की शुरुआत में खर्चे ज़्यादा होंगे, अनियमित खर्चे होंगे, ऐसे खर्चे करेंगे जिनकी ज़रूरत नहीं होगी। हफ्ते के बीच के समय में चीज़ें बैलेंस रहेंगी, लेकिन शो करने में, अपने आप को अपनी प्रतिष्ठा बरकरार रखने में समाज में, उसके कारण आपका थोड़ा खर्चा ज़्यादा हो सकता है। हफ्ते के अंत का समय खर्चे के हिसाब से अच्छा है, पैसे के हिसाब से अच्छा है, आप सेविंग्स करेंगे और पैसे कमाने के नए सोर्सेज भी खुल सकते हैं। सेहत की बात करें तो हफ्ते की शुरुआत में पेट से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी, हफ्ते के बीच में आपको टांगों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी और हफ्ते के अंत में नसों से संबंधित और एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। तो ये था 27 दिसंबर से 2 जनवरी का saptahik ank Jyotish rashifal weekly numerology report. Channel पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।